Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Harjeet Kaur. हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Geography की NCERT, जिसमें आज हम शुरू करेंगे चैप्टर टू, जिसका नाम है forest and wild life resources. तो चैप्टर की स्टार्टिंग में एक फोक सॉन्ग दे रखा है जो कि वेस्ट बंगाल का है, इसको बोलते हैं लैपचा फोक सॉन्ग। तो चाहो तो आप इसको पढ़ सकते हो। तो अगर हम बात करें अपने प्लानेट की, अर्थ की बात करें, तो हमारे अर्थ पे मिलियंस ऑफ लिविंग बीइंग्स रहते हैं। एक छोटे से ऑर्गेनिज्म से लेकर बैक्टीरिया, लाइकन से लेकर बड़े से बड़ा बनियान ट्री भी यहाँ पे पाया जाता है। एलिफेंट, ब्लू व्हेल्स जैसे बड़े-बड़े एनिमल्स भी यहाँ पे पाए जाते हैं। और ये जो इंटायर हैबिटेट है ना अर्थ, यहाँ पे हम रहते हैं, तो यहाँ पे इमेंस Biodiversity देखने को मिलती है। मतलब कि बहुत ज़्यादा Biodiversity है, बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे हैं, एनिमल स्पीसीज है, तो ये सारी चीज़ें अर्थ पे पाई जाती है। हम ह्यूमन बीइंग्स, हम क्या करते हैं, हम इन्हीं ऑर्गेनिज्म के साथ, ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स अर्थ पे है ना, Flora एंड Fauna, इनके साथ मिलकर हम एक कॉम्प्लेक्स वेब बनाते हैं इकोलॉजिकल सिस्टम का, जो कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट है अपनी एग्जिस्टेंस के लिए। फॉर एग्जाम्पल, जो प्लांट्स है, प्लांट्स क्या करते हैं, प्लांट्स, एनिमल्स और छोटे-छोटे जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो एयर की क्वालिटी को रिक्रिएट करते हैं। जैसे कि जो प्लांट्स है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में वो क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं एंड ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं, और उसी ऑक्सीजन को हम ह्यूमंस जो है वो यूज़ करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं। तो इससे क्या है, इससे नेचर में एक बैलेंस बना रहता है। तो इस तरह से हम एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। तो एयर में जो ये, अ, गैसेस की क्वांटिटी है, इसको ये बैलेंस करने में जो प्लांट्स है वो हेल्प करते हैं। तो एयर में हम ब्रीथ करते हैं, वाटर जो हम पीते हैं, सॉइल जिसमें हम अपना खाना ग्रो करते हैं, तो इन सब चीज़ों के बिना हमारा सर्वाइव करना मुश्किल है, एयर, वाटर एंड सॉइल। तो फॉरेस्ट जो है वो एक हमारे इकोलॉजिकल सिस्टम में एक मेजर रोल प्ले करते हैं। फॉरेस्ट क्या है, फॉरेस्ट प्राइमरी प्रोड्यूसर्स है। अगर हम इकोलॉजिकल सिस्टम की बात करें तो इकोलॉजिकल सिस्टम में जो हमारे फॉरेस्ट है, हमारे जंगल है, वो क्या है, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स है। तो इन्हीं प्राइमरी प्रोड्यूसर्स पे बाकी के जो लिविंग बीइंग्स है वो डिपेंड करते हैं। अब बात आती है Biodiversity और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी की। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी या Biodiversity क्या होती है, ये होती है immensely rich in wild life and cultivated species, जहाँ पे बहुत सारी वाइल्ड लाइफ मिलती है, अलग-अलग तरह की कल्टीवेटेड स्पीसीज मिलती है, अलग-अलग फॉर्म में होती है, अलग-अलग उनके काम होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो वाइल्ड लाइफ है या अलग-अलग स्पीसीज यहाँ पे मिलती है वो एक दूसरे से मिलती जुलती है, इंटीग्रेटेड है, क्लोजली इंटीग्रेटेड है, और ये मिलकर एक मल्टीपल नेटवर्क बनाती है इंटरडिपेंडेंसीज का। ठीक है, जो सारी स्पीसीज है ना, अलग-अलग स्पीसीज की अगर हम बात करें तो ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है, ठीक है, एक दूसरे पे डिपेंड कर रही है, तो इसको बोलते हैं Biodiversity. Biodiversity मतलब diversity in wildlife, flora and fauna. Next हम बात करते हैं इंडिया के Flora एंड Fauna की। Flora क्या होता है? Flora होता है प्लांट स्पीसीज, Fauna होता है एनिमल स्पीसीज। ठीक है, Flora एंड Fauna में क्या फर्क है? Flora means plant species, fauna means animal species. अगर हम अपने आसपास ही देखें तो हमारे आसपास बहुत सारे एनिमल्स, प्लांट्स ऐसे मिलेंगे जो किसी पर्टिकुलर एरिया के यूनिक है, मतलब वहीं पे ही वो एनिमल्स और प्लांट्स पाए जाते हैं। अगर हम ऑल ओवर द इंडिया की बात करें तो इंडिया भी वर्ल्ड का one of the richest country है in terms of biological diversity. ठीक है, वर्ल्ड का one of the richest, richest नहीं बोलेंगे, वन ऑफ द रिचेस्ट। ठीक है, जिन कंट्रीज में बहुत ज़्यादा Biodiversity पाई जाती है उनमें से एक नंबर इंडिया का भी आता है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा Biodiversity पाई जाती है। इंडिया में बहुत सारी ऐसी स्पीसीज़ है जिनको हम डिस्कवर कर चुके हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी स्पीसीज़ भी है जिसको अभी डिस्कवर करना है। जितनी हमने डिस्कवर कर ली है ना, उससे ट्वाइस और थ्राइस नंबर में अभी स्पीसीज़ ऐसी है जो डिस्कवर करनी अभी बाकी है। अब ये जो हमने फॉरेस्ट की टाइप्स क्या होती है, वैरायटी क्या होती है, वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज क्या होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम जो पिछले की NCERTs है एट्थ नाइन्थ की, उसमें हम ऑलरेडी डिटेल में पढ़ चुके हैं। तो अब जब हमने वहाँ पे फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पे हमने इम्पोर्टेंस भी पढ़ी थी कि फॉरेस्ट की क्या इम्पोर्टेंस होती है, क्या यूजेस होते हैं, वाइल्ड लाइफ रिसोर्सेज के हमारे डेली लाइफ में क्या यूजेस है, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस करी थी। अगर आपने मेरी पहले की NCERTs नहीं देखी तो आप जाकर देख सकते हो। ये जो डाइवर्स Flora एंड Fauna है ना, ये हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इंटीग्रेटेड है। ठीक है, हम इन पे कहीं ना कहीं डिपेंड कर रहे हैं हमारी डेली लाइफ में, डे टू डे जो हम एक्टिविटीज़ कर रहे हैं उसमें हम अपने आसपास के Flora एंड Fauna पे भी डिपेंड करते हैं। लेकिन हमें क्या लगता है, हमें ऐसा लगता है कि हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, हमारे पास इतने ज़्यादा रिसोर्सेज हैं Flora एंड Fauna के कि वो कभी ख़त्म नहीं होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम इनको बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे, इनको एक्सप्लॉइट करेंगे तो ये भी ख़त्म हो जाएंगे। तो फिलहाल के लिए भी अगर हम बात करें Flora एंड Fauna की तो वो अंडर ग्रेट स्ट्रेस है। क्यों ग्रेट स्ट्रेस में है? क्योंकि जो हमारा इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा इनसेंसिटिव हो जा, हो रहा है। हमारे इन्वायरमेंट की इनसेंसिटिविटी की वजह से ये जो Flora एंड Fauna है ना हमारे आसपास का, ये अंडर ग्रेट स्ट्रेस है। एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे के अकॉर्डिंग इंडिया का जो 10% वाइल्ड Flora है और मैमल्स की अगर हम स्पीसीज की बात करें तो 20% मैमल की स्पीसीज ये आ चुकी है थ्रेटन्ड लिस्ट में। मतलब कि इनकी जो पॉपुलेशन है इसको खतरा है आने वाले फ्यूचर में। अगर ऐसे ही हम इसको एक्सप्लॉइट करते रहे तो ये धीरे धीरे ख़त्म हो सकते हैं। फिलहाल के लिए ये थ्रेटन्ड लिस्ट की कैटेगरी में आ रहे हैं। बहुत सारी ऐसे भी है इनमें से Flora एंड Fauna जो कि क्रिटिकल लिस्ट की कैटेगरी में आ रहे हैं। क्रिटिकल मीन्स कि they are on the verge of extinction, like cheetah हो गया, पिंक हेडेड डक हो गई, माउंटेन कोयल हो गया, फॉरेस्ट स्पॉटेड आउलेट हो गया। और ये तो थी कुछ एनिमल स्पीसीज। इसके अलावा कुछ प्लांट स्पीसीज भी ऐसी है जो कि क्रिटिकल की लिस्ट में आ रही है। क्रिटिकल मतलब कि वो खत्म होने वाली है, एक्सटिंक्ट होने वाली है, they are on the verge of extinction. Plant species कौन कौन सी है? मधुका हो गया, मधुका इंसिग्निया। मधुका इंसिग्निया क्या है? ये महुआ की ही एक वाइल्ड वैरायटी है। इसके अलावा हुबार्दिया हेप्टान्यूरॉन्स हो गया, ये ग्रास की एक स्पीसी है। तो ये वाली जो प्लांट स्पीसीज है ना, ये भी कहीं ना कहीं क्रिटिकल की कैटेगरी में आ चुकी है। तो बहुत सारी स्पीसीज अभी तक ऐसी है जो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है, मतलब जो हमें दिखती भी नहीं है, हमें नहीं पता वो कभी पहले एग्जिस्ट करती थी, लेकिन आ, मतलब हमें पता है कि वो पहले एग्जिस्ट करती थी, लेकिन आज की डेट में वो जो स्पीसीज है ना वो ख़त्म हो चुकी है। हमें कैसे पता चलता है कि स्पीसीज पहले एग्जिस्ट करती थी? हमें पता चलता है उनके फॉसिल्स से, ठीक है। जो बाकी की स्पीसीज है वो उन पे कहीं ना कहीं डिपेंड कर रही थी उस टाइम पे, तो उनकी डिपेंडेंस से हमें पता चलता है कि कोई ना कोई स्पीसीज ऐसी है जो ख़त्म हो चुकी है। फिर जैसे हमें उनके फॉसिल्स वगैरह मिलते हैं, उनके रिमेन्स मिलते हैं, तो उससे हमें फिर हम उन स्पीसीज को आइडेंटिफाई भी कर लेते थे कि ये स्पीसीज कौन सी है, किस फैमिली की है, कौन से जीनस की है। आज की डेट में अगर हम बात करें तो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स एंड प्लांट्स हैं जो कि एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, ठीक है, जो आने वाले टाइम में बहुत जल्दी ही एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। और ये तो चलो हम बड़े-बड़े प्लांट्स की बात कर रहे हैं, बड़े-बड़े एनिमल्स की बात कर रहे हैं जो कि ख़त्म होने वाले हैं या ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे बड़े-बड़े प्लांट्स और एनिमल्स हैं जो कुछ ख़त्म हो भी चुके हैं और आने वाले नियर फ्यूचर में ख़त्म होने वाले भी हैं। लेकिन what about smaller plants like insects हो गए, छोटे-छोटे प्लांट्स, छोटे-छोटे से जो प्लांट्स होते हैं ना, या फिर छोटे-छोटे इंसेक्ट्स होते हैं जो नेक्ड आई से विजिबल भी नहीं होते, तो वो भी कितने ऐसे एनिमल्स और प्लांट्स होंगे जो ख़त्म हो चुके हैं या ख़त्म होने वाले हैं। फिर बात करते हैं फॉरेस्ट की। फॉरेस्ट की बात करें तो इंडिया में डिफॉरेस्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़ी है। डिफॉरेस्टेशन की अगर हम बात करें तो इंडिया का जो टोटल जियोग्राफिकल एरिया है, टोटल जियोग्राफिकल एरिया का 24.56% ही फॉरेस्ट कवर रह गया है। किसी कंट्री का आइडियल फॉरेस्ट कवर कितना होना चाहिए? 33% होना चाहिए, लेकिन इंडिया का फॉरेस्ट कवर कितना है? 24.56%। ये कहीं ना कहीं अभी हमने अपना फॉरेस्ट कवर इम्प्रूव किया है। 2017 के बाद हमने अपना फॉरेस्ट कवर इंक्रीज किया है। इससे पहले 23 से भी कम हो गया था बीच में सिर्फ हमारा फॉरेस्ट कवर।
और ये जो 24.56% हमारा फॉरेस्ट कवर है, इसमें से 12.4% आते हैं हमारे डेंस फॉरेस्ट, 9.26% आ जाते हैं ओपन फॉरेस्ट और 0.15% आ जाते हैं मैंग्रोव्स। तो 2017 से हमारा, हमने अपना जो डेंस फॉरेस्ट कवर है इसको इंक्रीज़ किया है। कितना इंक्रीज़ किया है? 3976 स्क्वायर किलोमीटर। ये हमें कैसे पता चला? ये हमें पता चला है 2019 की स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट से। और ये जो फॉरेस्ट कवर इंक्रीज़ हुआ है, ये कैसे इंक्रीज़ हुआ है? ये इंक्रीज़ हुआ है क्योंकि हमने बहुत सारे कंजर्वेशन मेजर्स लिए हैं, मैनेजमेंट इंटरवेंशंस हुई है, बहुत सारी हमने प्लांटेशन करी है, बहुत सारे नए पेड़ पौधे लगाए हैं, जिसकी वजह से हमारा जो फॉरेस्ट कवर है वो अभी इंक्रीज़ हुआ है। फिर जो हमारे एग्जिस्टिंग प्लांट्स है और एनिमल स्पीसीज है उसको हमने अलग-अलग कैटेगरीज में रखा है। किस बेसिस पे? On the based of of International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, जिसको बोलते हैं IUCN list। तो IUCN list के अकॉर्डिंग हमने जो हमारे existing plants and animal species है उसको हमने अलग-अलग कैटेगरीज में रखा है अकॉर्डिंग टू their number. इसमें सबसे पहले आती है नॉर्मल स्पीसीज। नॉर्मल स्पीसीज वो स्पीसीज है जिनका जो पॉपुलेशन लेवल है वो नॉर्मल है सर्वाइवल के लिए, मतलब ठीक ठाक पॉपुलेशन है, ऐसे नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा कम हो गई है उनकी पॉपुलेशन या फिर बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, मतलब उनकी पॉपुलेशन नॉर्मल है। जैसे कि कैटल हो गया, साल हो गया, पाइन ट्री, रॉडेंट्स हो गए, तो ये क्या आ जाते हैं, ये नॉर्मल स्पीसीज में आ जाते हैं, मतलब इनकी पॉपुलेशन ठीक ठाक सी है, ख़त्म नहीं हो रहे। फिर आती है सेकेंड नंबर पे इंडेंजर्ड स्पीसीज। इंडेंजर्ड स्पीसीज वो स्पीसीज होती है जिनके ख़त्म होने का खतरा है, डेंजर ऑफ एक्सटिंक्शन, जो कि ख़त्म होने के कगार पे आ चुकी है। इनका जो सर्वाइवल है वो नियर फ्यूचर में डिफ़िकल्ट है अगर हम ऐसे ही इनकी एक्सप्लॉयटेशन करते रहे, जो नेगेटिव फैक्टर्स है वो ऐसे ही कंटिन्यू रहे तो इनकी जो पॉपुलेशन है वो और ज़्यादा डिक्लाइन हो रही हो जाएगी और फिलहाल के लिए भी बहुत तेज़ी से इनकी पॉपुलेशन जो है वो डिक्लाइन हो रही है। उन स्पीसीज़ को बोला जाता है endangered species. For example black buck हो गया, क्रोकोडाइल हो गया, इंडियन वाइल्ड एस हो गया, इंडियन राइनो हो गया, lion tailed macaque and sangai. Sangai को क्या बोलते हैं? मणिपुर में ब्राउ एंटर डियर भी बोला जाता है संगाई को। फिर नेक्स्ट आती है वल्नरेबल स्पीसीज। वल्नरेबल स्पीसीज वो पॉपुलेशन होती है जो कि एक लेवल से डिक्लाइन हो रही है। अगर इसी तरह से वो डिक्लाइन होती रही उनकी पॉपुलेशन तो वो एक दिन इंडेंजर्ड कैटेगरीज में आ जाएगी। जब अगर ये जो नेगेटिव फैक्टर्स है ये ऐसे ही ऑपरेट करते रहे, जो हम इनकी एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं ये एक्सप्लॉयटेशन इसी तरह से होती रही तो वो बहुत ही जल्द इंडेंजर्ड स्पीसीज में एंटर कर जाएगी। मतलब कि वल्नरेबल स्पीसीज वो स्पीसीज है जिनकी पॉपुलेशन इंडेंजर्ड स्पीसीज से थोड़ी ज़्यादा है।
ठीक है। लेकिन अगर हम उनकी एक्सप्लॉयटेशन ऐसे ही करते रहे तो वो इंडेंजर्ड स्पीसीज के कैटेगरी में भी आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल ब्लू शीप हो गया, एशियाटिक एलिफेंट हो गया, गैंजेटिक डॉल्फिन हो गई। फिर आते हैं रेयर स्पीसीज। अब एग्जाम में ना कई बार ये ऐसे एग्जाम्पल्स दे देते हैं कि which of the following are included in vulnerable category, तो उसमें क्या दे देंगे, इसमें से कोई एक एग्जाम्पल दे देंगे लाइक गैंजेटिक डॉल्फिन हो गया, और इनमें से कोई एग्जाम्पल दे दी, कैटल दे दिया, इंडियन राइनो दे दिया, लायन टेल्ड मकाओ दे दिया, तो इसमें से पूछ लेंगे कि कौन सी जो स्पीसीज है वो वल्नरेबल कैटेगरी में आती है। तो इसीलिए अब ये याद रखना ज़रूरी है कि कौन सी स्पीसीज कौन सी कैटेगरी में आती है, राइट। जैसे वल्नरेबल में ब्लू शीप हो गया, एशियाटिक एलिफेंट, गैंजेटिक डॉल्फिन। इसके अलावा रिसेंटली कोई न्यूज़ में स्पीसीज है तो उसके बारे में पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये वाली जो स्पीसीज की लिस्ट है ना, वल्नरेबल, एक्सटिंक्ट हो गया, इंडेंजर्ड हो गया, इंडेमिक स्पीसीज हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर रिसेंटली न्यूज़ में है तो। अदरवाइज भी ये कई बार पूछ लेते हैं कि which of the following are included in the endangered species या एक्सटिंक्ट स्पीसीज या वल्नरेबल स्पीसीज, कोई भी क्वेश्चन इस तरह का पेपर में बन सकता है। फिर नेक्स्ट चलते हैं रेयर स्पीसीज में। रेयर स्पीसीज वो स्पीसीज होती है जिनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम रह गई है, स्मॉल पॉपुलेशन है, और बहुत ही जल्द वो इंडेंजर्ड या फिर वल्नरेबल कैटेगरी में मूव करने वाली है अगर उनकी एक्सप्लॉयटेशन कंटिन्यू रही। अभी के लिए पॉपुलेशन ठीक है लेकिन कम है अभी के लिए भी पॉपुलेशन, लेकिन इसी तरह से उनकी पॉपुलेशन कम होती गई तो वो बहुत जल्द ही वल्नरेबल कैटेगरी में आ जाएगी या फिर इंडेंजर्ड कैटेगरी में आ जाएगी। For example Himalayan brown bear हो गया, वाइल्ड एशियाटिक बफलो हो गया, डेजर्ट फॉक्स हो गई, हॉर्नबिल हो गया। नेक्स्ट चलते हैं एंडेमिक स्पीसीज पे। इंडेमिक स्पीसीज वो स्पीसीज होती है जो किसी पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है, वहाँ के नेचुरल या फिर जियोग्राफिकल बैरियर के अंदर वो आइसोलेटेड है, उसी पर्टिकुलर एरिया में पाई जाती है और वो कहीं भी नहीं पाई जाती, उसको बोलते हैं endemic species. For example Andaman teal हो गया, निकोबार पिजन हो गया, अंडमान वाइल्ड पिजन हो गया, अरुणाचल प्रदेश का मिथुन हो गया। ये क्या है? ये इंडेमिक स्पीसीज है, ये सिर्फ इन्हीं एरियाज में पाई जाती है। अंडमान टील कहाँ पे पाया जाता है? अंडमान में ही मिलेगा वो और दुनिया में कहीं भी नहीं मिलेगा। निकोबार पिजन की बात करें तो वो निकोबार पिजन जो है वो निकोबार में ही मिलेगा, उसी आइलैंड पे मिलेगा, इंडिया में और कहीं भी ये अंडमान, ये जो निकोबार पिजन है अभी नहीं मिलेगा। फिर नेक्स्ट चलते हैं एक्सटिंक्ट स्पीसीज पे। एक्सटिंक्ट स्पीसीज वो स्पीसीज होती है जो ख़त्म हो चुकी है, अभी हम क-, कहीं भी अगर हम इनको ढूंढे तो वो हमें नहीं मिल रही।
तो उसको बोलते हैं एक्सटिंक्ट स्पीसीज, मतलब कि एक्सटिंक्ट हो चुकी है, बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है, ठीक है। जहाँ के वो लोकल एरिया में रहती थी या किसी पर्टिकुलर एरियाज की कोई स्पीसीज थी, किसी कंट्री की, कॉन्टिनेंट की, या किसी अर्थ में, किसी अर्थ में नहीं मतलब हमारी अर्थ में जो स्पीसीज थी, तो वो वहाँ से अभी ख़त्म हो चुकी है, हमारी अर्थ से वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है, वो कहीं पे भी नहीं मिल रही, किसी ना कॉन्टिनेंट पे, ना कंट्री में, ना किसी रीजन में या किसी लोकल एरिया में कहीं नहीं मिल रही, तो उसको बोलते हैं extinct species. For example Asiatic cheetah हो गया, पिंक हेड डक हो गया, ये क्या है, ये एक्सटिंक्ट स्पीसीज है। अब एशियाटिक चीता के बारे में देख लेते हैं। जो एशियाटिक चीता था ये वर्ल्ड का फास्टेस्ट लैंड मैमल था, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम क्या था, असिनोनिक्स जबुंतस था इसका साइंटिफिक नेम, और ये एक यूनिक एंड स्पेशलाइज्ड मेंबर था कैट फैमिली का, ठीक है। चीता किसमें आता था, चीता कैट फैमिली में आता था। इसकी स्पीड कितनी थी, 112 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये दौड़ता था, इसीलिए इसको वर्ल्ड का फास्टेस्ट लैंड मैमल बोला जाता है। लेकिन अब होता क्या है, कभी कभार ना चीता और लेपर्ड में कंफ्यूजन हो जाती है कुछ को कि चीता और लेपर्ड दोनों एक जैसे हैं, क्योंकि देखने को दोनों समवट सिमिलर ही लगते हैं कि चीता और ये जो हमारा लेपर्ड है ये दोनों एक ही है, लेकिन ऐसा नहीं है, दोनों में डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है, ये क्या है, जो फर्स्ट फिगर वाला है ये है चीता, ठीक है। दूसरा क्या है, दूसरा आ जाता है लेपर्ड। चीते में क्या होता है, चीते में ये, ये ना काली पट्टी बनी होती है जो आंख से लेकर नीचे माउथ तक जाती है इसके, ठीक है। ये वाली जो लाइन है ना काली, ये चीता में होती है, लेपर्ड में ये लाइन नहीं होती। ये देखो लेपर्ड में ये लाइन जो कंटिन्यूसली नहीं मिलेगी, लेकिन चीता में ये लाइन होती है। यही दोनों में डिफरेंस है, अदरवाइज देखने में दोनों सेम जैसे लगते हैं, चीता और लेपर्ड दोनों ही, ठीक है। दोनों में बस यही डिफरेंस है। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है, Its distinguished mark are on the long teardrop shaped line on each side of the nose from the corner of its eyes to its mouth. ठीक है, दोनों साइडों पे होता है चीते के, लेकिन लेपर्ड पे नहीं होता। ट्वेंटियथ सेंचुरी से पहले ही ये जो चीता था ये अफ्रीका और एशिया में पाया जाता था, ठीक है। जो चीता था अफ्रीका और एशिया दोनों कॉन्टिनेंट्स पे ये पाया जाता है, लेकिन जो एशिया चीता है ना, एशियन चीता अभी जो है वो एक्सटिंक्ट हो चुका है। और इंडिया में 1952 में ये बात डिक्लेयर कर दी गई थी कि जो चीता की स्पीसीज है वो एक्सटिंक्ट हो चुकी है, राइट। फिर नेक्स्ट चलते हैं, what are the negative factors that cause such fearful depletion of the flora and fauna. कौन से ऐसे नेगेटिव फैक्टर्स है जिसकी वजह से हमारा Flora एंड Fauna दोनों खत्म हो चुके हैं या खत्म हो रहे हैं, हो चुके नहीं बोलेंगे, हो रहे हैं, ठीक है। आने वाले फ्यूचर में हमारे जो Flora Fauna है वो खत्म हो रहे हैं। क्यों हो रहे हैं? अगर हम अपने आसपास देखें तो हमारा जो नेचर है ना वो धीरे-धीरे ट्रांसफॉर्म हो रहा है, ठीक है। हम नेचर को कैसे ट्रीट करते हैं, हम नेचर को एज ए रिसोर्स ट्रीट करते हैं।
हमें क्या लगता है कि हमारे पास जितनी भी चीज़ें हैं वो रिसोर्स है, हम उनको डायरेक्टली या इनडायरेक्टली यूज़ करते हैं किसी ना किसी तरीके से, ठीक है। फॉरेस्ट है, हमारे वाइल्ड लाइफ है, हम इन दोनों को यूज़ कर रहे हैं डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। फॉरेस्ट से हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है, लाइक वुड हो गया, बार्क्स हो गए, leaf, rubber, medicine, dyes, food, fuel, fodder, manure, बहुत सारी चीज़ें हमें फॉरेस्ट से मिलती हैं। इन पेड़ों से, जो पेड़ पौधे फॉरेस्ट में है, इनसे हमें बहुत सारी चीज़ें मिलती है। तो इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, हम इनको एज ए रिसोर्स समझ के हम इनको बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। हम इनको इतना ज़्यादा यूज़ करने लगे हैं कि धीरे धीरे ये ख़त्म हो रहे हैं, डिप्लीट हो रहे हैं। तो इनका ये जो डैमेज है ये इंडियन फॉरेस्ट में कॉलोनियल पीरियड से ही देखने को मिला है, ठीक है। कॉलोनियल पीरियड से ही, जब हम अंग्रेज़ों के अंडर थे उस टाइम पे ही इनका जो डिक्लाइन है, ये जो जंगलों का हमारा डिक्लाइन था वो उसी टाइम पे होना शुरू हो गया था। उसी टाइम पे डिक्लाइन क्यों होना शुरू हुआ था? क्योंकि उस टाइम पे उन्होंने रेलवेज की एक्सपेंशन करना शुरू किया था, क्योंकि रेलवे कब आई थी? ब्रिटिशर्स के टाइम पे ही तो रेलवे बनी थी ना। तो उसी टाइम पे जब रेलवे की एक्सपेंशन हुई, फिर एग्रीकल्चर के लिए जंगलों को काटा गया, कमर्शियल और साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के लिए, माइनिंग के लिए उन्होंने हमारे जंगलों को काटा। तो इन सब के लिए, तो जब उन्होंने जंगलों को काटा तो उससे क्या था, उससे हमारा जो फॉरेस्ट कवर था वो धीरे धीरे कम होने लगा। इंडिपेंडेंस के बाद की भी अगर हम बात करें तो इंडिपेंडेंस के बाद भी हमने कंटिन्यूसली कहीं ना कहीं अपना फॉरेस्ट कवर कम ही किया है। क्यों किया है? क्योंकि हमने अपना एग्रीकल्चर एक्सपैंड करा है। एग्रीकल्चर एक्सपैंड करने के लिए हमें जंगलों को काटना पड़ा था। ओके, इंडिया की इतनी सारी पॉपुलेशन है तो उस पॉपुलेशन को खिलाने के लिए, उनकी जो नीड्स है उनको पूरा करने के लिए हमें जंगलों को काटना पड़ा और अपने एग्रीकल्चर को एक्सपैंड करना पड़ा। अगर हम बात करें 1951 से 1980 के बीच में फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की, तो उस टाइम पे हमारा जो 26,200 स्क्वायर किलोमीटर का जो फॉरेस्ट एरिया था उसको हमने एग्रीकल्चरल लैंड में कन्वर्ट कर दिया था। इन 30 सालों से 1950 से 80 के बीच में हमने 26,200 स्क्वायर किलोमीटर का फॉरेस्ट का एरिया हमने एग्रीकल्चरल लैंड में कन्वर्ट कर दिया था। अब हमने जंगलों को काट के वहाँ पे एग्रीकल्चर करना तो शुरू कर दिया, लेकिन उससे अफेक्ट क्या पड़ा? उससे जो ट्राइबल पॉपुलेशन थी ना, जो ट्राइबल बेल्ट थी वहाँ पे, वो पूरी की पूरी ख़त्म हुई है, वो उसको पूरी की पूरी को नुकसान हुआ है। स्पेशली अगर हम नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया की बात करें या सेंट्रल इंडिया की बात करें तो वहाँ पे जब हमने जंगलों को काटा तो ये जो ट्राइबल लोग होते हैं ये कहाँ पे रहते हैं? जंगलों में ही तो रहते हैं ना। तो ये जो ट्राइबल पॉपुलेशन है ये भी कहीं ना कहीं कम हुई है उससे।
डिफॉरेस्टेशन की वजह से और ऊपर से ये जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन हुई है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन की वजह से भी ये जो ट्राइबल बेल्ट है इसको नुकसान पहुंचा है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन के अलग अलग नाम है, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी इसको बोला जाता है, जूम कल्टीवेशन भी इसको नॉर्थ ईस्ट इंडिया में बोला जाता है। तो इससे क्या है, इससे हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारा जो इकोसिस्टम है वो पूरा का पूरा डिस्टर्ब हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं, are colonial forest policies to be blamed. अब जो कॉलोनीज थी, क्या उनकी पॉलिसीज़ को हम ब्लेम कर सकते हैं कि हमारा फॉरेस्ट कवर उनकी वजह से ये जो है कम हुआ है। अब कुछ इन्वायरमेंट एक्टिविस्ट है जिनका ये मानना है कि कुछ स्पीसीज़ को प्रमोट करने के लिए इंडिया के बहुत सारे पार्ट्स में हमने कुछ स्पीसीज़ को प्रमोट करने के लिए हमने इनरिचमेंट प्लांटेशन करी है, ठीक है। इससे अब हुआ क्या है, इससे हमने एक सिंगल कमर्शियली वैल्यूएबल स्पीसीज को तो हमने ठीक है यूज़ किया, हमने उनको प्लांट किया, एक्सटेंसिवली उनकी प्लांटेशन करी, लेकिन उसके चलते हुए जो बाकी की स्पीसीज है वो कहीं ना कहीं ख़त्म हुई है, एलिमिनेट हुई है। हमने सिर्फ उन स्पीसीज को इम्पोर्टेंस दी है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उसके चलते हुए जो बाकी की स्पीसीज है ना, वैल्यूएबल स्पीसीज को तो हमने कमर्शियली ग्रो करना शुरू कर दिया, लेकिन उसके चलते हुए जो बाकी की स्पीसीज है वो एलिमिनेट हुई है। For example, teak monoculture has damaged the natural forest in the South India. अब ये जो टीक मोनोकल्चर है इससे क्या हुआ है, टीक प्लांट्स तो हमने उगाने शुरू कर दिए, लेकिन उससे साउथ इंडिया की जो नेचुरल फॉरेस्ट थे वो कहीं ना कहीं डैमेज हुए हैं। इसके अलावा chir pine plantation in the Himalayas have replaced the Himalayan oak and rhododendron forest. अब हिमालयाज में जो ओक ट्रीज थे या रोडोडेंड्रॉन फॉरेस्ट थे, तो उनकी जगह पे ये कहीं ना कहीं ख़त्म हुए हैं। उनकी जगह पे क्या आ गया, हमारा हिमालयाज की हमने चीर पाइन की यहाँ पे प्लांटेशन करनी शुरू कर दी, क्योंकि ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट थे। तो हमने कहीं ना कहीं जंगलों को यहाँ पे एक्सप्लॉइट किया है। ये कॉलोनिया जो, जो हमारे ब्रिटिशर्स उस टाइम पे थे ना इंडिया में, हमारे इंडिया में जो ब्रिटिशर्स थे उनके टाइम पे ही इनकी एक्सप्लॉयटेशन होनी शुरू हो गई थी। इसके अलावा जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स भी उस टाइम पे भी चलाए थे, और इसके अलावा आज की डेट में भी हम बहुत सारे डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स शुरू कर रहे हैं, जिसके चलते हुए हमारा जो फॉरेस्ट कवर है वो कम हो रहा है। 1951 के बाद की बात करें तो 1951 के बाद 5000 square kilometre of forest was clear for river valley projects. 1951 के बाद ही हमने रिवर वैली प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए 5000 स्क्वायर किलोमीटर का फॉरेस्ट कवर क्लियर किया है। मतलब कि 5000 स्क्वायर किलोमीटर तक के हमने जंगल काट दिए हैं। क्यों काटे थे? रिवर वैली प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए। और इसके अलावा और बहुत सारे प्रोजेक्ट्स फ्यूचर में लगाने के लिए अभी भी हम बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लगा रहे हैं, जिसके लिए हम जंगलों को काट रहे हैं। लाइक नर्मदा सागर प्रोजेक्ट हो गया मध्य प्रदेश में जो लगाया हुआ है।
तो ये जो मध्य प्रदेश में नर्मदा सागर प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, इसके लिए चालीस हज़ार हेक्टेयर फॉरेस्ट को काटा गया था। इसके अलावा माइनिंग भी एक डिफॉरेस्टेशन का रीज़न है। माइनिंग की वजह से भी लार्ज स्केल पे डिफॉरेस्टेशन हो रही है। वेस्ट बंगाल में अगर हम बात करें बक्सा टाइगर रिजर्व की, तो ये भी कहीं ना कहीं थ्रेटन्ड कैटेगरी में आ रहा है, सीरियसली थ्रेटन्ड हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि वहाँ पे डोलोमाइट माइनिंग हो रही है। डोलोमाइट माइनिंग के चलते हुए ये जो बक्सा टाइगर रिजर्व है ये भी सीरियसली थ्रेटन्ड कैटेगरी में आ चुका है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी स्पीसीज है जिसके नेचुरल हैबिटेट को हमने डिस्टर्ब करा है, क्योंकि कुछ स्पीसीज फॉरेस्ट में ऐसी होती है जो कंटिन्यूसली मूव करती रहती है, माइग्रेट करती रहती है, एक जंगल से दूसरे जंगल में, फिर दूसरे से फिर वापस पहले जंगल में आ जाती है, तो उनकी माइग्रेशन चलती रहती है और कंटिन्यूसली वो मूव करते रहते हैं। लेकिन हमने जो डिफॉरेस्टेशन करी है, जंगल काटे हैं, उससे इन स्पीसीज को भी कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा है, जैसे कि ग्रेट इंडियन एलिफेंट हो गया। अब ये जो ग्रेट इंडियन एलिफेंट है ये क्या है, ये मूव करता रहता है, ठीक है, जंगलों में मूव करता रहता है। लेकिन हमने क्या किया, हमने बीच वाले जंगल काट दिए। सपोज यहाँ पे जंगल है बहुत बड़ा, तो ये एलिफेंट क्या करता है, यहाँ पे भी जंगल है, यहाँ पे भी जंगल है, तो ये इन जंगलों से मूव करके इस जंगल तक पहुँच जाता है। तो ये सारे का सारा जंगल का ही इलाका है। लेकिन हम इसके बीच में से, ये जो जंगल है पूरा का पूरा इलाका है, इसके बीच में से हम कुछ जगह हम अपनी है अर्बनाइजेशन के लिए यूज़ कर लेंगे या रेलवे लाइन बनाने के लिए या रोड्स बनाने के लिए यूज़ कर लेंगे, तो उससे ये जो एलिफेंट की मूवमेंट है ना ये डिस्टर्ब होएगी, जिससे कि इंडियन एलिफेंट की जो पॉपुलेशन है वो भी कम हो जाएगी। क्योंकि अब एलिफेंट ने यहाँ से मूव करके जहाँ जाना है, अगर बीच में कोई रेलवे लाइन आ जाएगी या कि कोई रोड निकल जाएगी तो उससे क्या होगा, जो एलिफेंट जब मूव करेगा यहाँ से इस इलाके में से, तो यहाँ पे तो पॉपुलेशन है ना, अब हम, हम जैसे लोग ह्यूमन बींग्स रह रहे हैं, तो वो क्या करेंगे, यहाँ पे इसको मार देंगे। या कोई रेलवे लाइन जा रही है तो इस रेलवे लाइन को क्रॉस करेंगे तो कई बार एक्सीडेंट भी हो जाते हैं उसकी वजह से भी। अब ये देखो, इससे एनिमल्स का नुकसान भी होता है और साथ ही साथ जो ह्यूमन बींग्स हैं उनका भी लॉस होता है, ठीक है। तो इस तरह से हमने जो डिफॉरेस्टेशन करी है, जंगल काटे हैं, उनके काटने की वजह से जो हमारे ऐसे जो एनिमल्स हैं जो मूव कर रहे हैं, जो माइग्रेट कर रहे हैं, उनको भी नुकसान पहुंचा है, उनकी पॉपुलेशन भी कहीं ना कहीं अफेक्ट हुई है। इसके अलावा बहुत सारे फॉरेस्टर एंड इन्वायरमेंटलिस्ट, उनका क्या मानना है कि ये जो ग्रेटेस्ट डिग्रेडिंग फैक्टर्स है ना फॉरेस्ट रिसोर्सेज की depletion के पीछे, वो कौन से है, वो है grazing and fuel wood collection. जो ग्रेजिंग है, ग्रेजिंग की वजह से भी ये फॉरेस्ट रिसोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं और फ्यूल वुड कलेक्शन की वजह से भी फॉरेस्ट रिसोर्सेज ख़त्म हो रहे हैं। जो हम अपनी ग्रीड के लिए हम जंगलों को काट रहे हैं, पेड़ पौधों को काट रहे हैं, उससे क्या होता है, उससे ये जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज है ये डिप्लीट होते हैं। लेकिन एक फैक्ट है, फैक्ट क्या है कि अगर हम फ्यूल एंड फॉडर डिमांड के लिए हम ट्रीज को यूज़ करें, सिर्फ फ्यूल एंड फॉडर डिमांड के लिए ट्रीज़ को हम यूज़ करें तो उससे क्या होगा, उससे फॉरेस्ट डिप्लीट नहीं होंगे, डिफॉरेस्टेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि फ्यूल के लिए हम क्या कर सकते हैं, फ्यूल के लिए हम पेड़ों की जो ब्रांचेस होती है उनको काट सकते हैं, ब्रांचेस को काट के हम अपनी फ्यूल की नीड्स को पूरा कर सकते हैं। तो पूरा का पूरा पेड़ काटने की उस केस में ज़रूरत नहीं पड़ती, हमारी फ्यूल जो फ्यूल की ज़रूरत होती है वो भी पूरी हो जाती है और साथ ही साथ पेड़ को भी नुकसान नहीं होता। दूसरी साइड फॉडर की बात करें तो खाने पीने के लिए हम कौन सी चीज़ें यूज़ करते हैं, पेड़ों का या तो हम फ्रूट यूज़ करेंगे या फिर उनकी पत्तियां यूज़ करेंगे, जो भी पार्ट यूज़ करेंगे हम पेड़ों का वो स्पेसिफिक पार्ट हम लेंगे और उसको हम खा लेंगे। तो पूरा का पूरा पेड़ काटने की फॉडर के लिए भी ज़रूरत नहीं है। तो ये जो डिफॉरेस्टेशन की सिचुएशन आ रही है ना, जंगल काट रहे हैं, वो हम अपनी ग्रीड के लिए काट रहे हैं। हम अपनी जो वैल्यूएबल फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स है उनको यूज़ करने के लिए, जैसे लकड़ी हो गया, लकड़ी को हम फर्नीचर बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए हम इसको फॉरेस्ट को काट रहे हैं, पूरे के पूरे पेड़ काट रहे हैं। मिनरल्स के लिए हम पेड़ काट रहे हैं, कहीं पे हमें मिनरल रिजर्व्स मिल रहे हैं तो वहाँ पे हम पूरा का पूरा जंगल ही काट देते हैं मिनरल्स की माइनिंग के लिए। इसके अलावा बाकी रिसोर्सेज की और बाकी हमारी डिमांड्स को पूरा करने के लिए या हम अर्बनाइजेशन के लिए हमारी इकोनॉमी को, इंडस्ट्रियल अर्बन इकोनॉमी को एक्सपैंड करने के लिए हम इन जंगलों को काट रहे हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ फ्यूल एंड फॉडर डिमांड की बात करें तो फ्यूल एंड फॉडर डिमांड को ही अगर पूरा करना हो तो उससे क्या है, उसको पेड़, उसके लिए पेड़ों को काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है, कोई एरिया जो फर्टाइल एरिया है तो वहाँ पे भी हम क्या करते हैं, जंगल काट देते हैं और कल्टीवेशन का काम शुरू कर लेते हैं, एग्रीकल्चर का काम शुरू कर लेते हैं, तो उससे भी जो हमारा फॉरेस्ट कवर है वो ख़त्म हो रहा है। हिमालयन यू की बात करें, Himalayan yew in trouble. Himalayan yew क्या है? हिमालयन यू एक मेडिसिनल प्लांट स्पीसीज है जो कि हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। और ये जो हिमालयन यू है ना, इसमें एक केमिकल कंपाउंड होता है जिसको बोलते हैं टैक्सोल। और ये जो टैक्सोल है ये पाया जाता है इस प्लांट के बार्क में, नीडल्स में, ट्विग्स में और इसकी रूट्स में। तो अब इससे होता क्या है, ये जो हिमालयन यू है इसका मेडिसिनल यूज़ किया है, इसको हम कैंसर जैसी डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं। इससे एंटी कैंसर ड्रग्स बनाई जाती है। अब एंटी कैंसर ड्रग्स इससे बनती है तो all over the world anti cancer drugs बिकेगी भी, तो इनकी सेल बहुत ज़्यादा हो रही है, तो इसकी वजह से हम ये जो हिमालयन यू पेड़ है, जो प्लांट है, इसको हम बहुत ज़्यादा काट रहे हैं, इसकी ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रही है, जिसके चलते हुए पिछले कुछ सालों से, पिछले दस सालों से ये जो थाउजेंड्स ऑफ हमने यू ट्रीज जो है वो काट दिए हैं। सिर्फ एक डिकेड में, पिछले दस सालों में ही हमने thousands of Himalayan yew trees हमने काट दिए हैं और कुछ ड्राई अप हो गए हैं, सूख गए हैं। तो हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश में बहुत सारे यू ट्रीज ऐसे हैं जो कि काटे गए हैं या फिर वो सूख चुके हैं, क्योंकि हमने उनकी ओवर एक्सप्लॉयटेशन कर दी गई है, राइट।
इसके अलावा हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो गया, hunting, poaching, over exploitation, environmental pollution, poisoning, forest fire, ये भी कुछ ऐसे फैक्टर है जिनकी वजह से इंडिया की जो Biodiversity है वो कंटिन्यूसली डिक्लाइन हो रही है। ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, हम जंगलों को काट रहे हैं, जंगलों को काट रहे हैं तो वहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ रह रही है, वहाँ पे जो एनिमल्स रह रहे हैं, तो हम उनके हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं। हंटिंग करते हैं हम एनिमल्स की। हंटिंग क्यों करते हैं? हम अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए, हम एनिमल्स की अपनी नीड्स नहीं बोलेंगे, ग्रीड्स को पूरा करने के लिए हम एनिमल्स को मार रहे हैं, उनकी हंटिंग कर रहे हैं, जिससे क्या है वाइल्ड लाइफ ख़त्म हो रही है। पोचिंग कर रहे हैं, उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, इन्वायरमेंटल पोल्यूशन हो रहा है, इतनी बड़ी बड़ी हमने इंडस्ट्रीज लगा दी है, उससे इन्वायरमेंटल पोल्यूशन हो रहा है, तो उससे क्या है, उससे कहीं ना कहीं ये जो वाइल्ड लाइफ है ये अफेक्ट हो रही है। तो इसी से हमारी इंडिया की जो Biodiversity है वो भी डिक्लाइन हो रही है। इसके अलावा और कौन से कारण है इन्वायरमेंटल डिस्ट्रक्शन के? Unequal access, inequitable consumption of resources, differential sharing of responsibility for environmental well-being. अब इन्वायरमेंटल वेलबींग की तो हम बात कर रहे थे, कर लेते हैं कि भाई हाँ इन्वायरमेंट को ठीक तरीके से यूज़ करना है, इसको साफ सुथरा रखना है, लेकिन इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं ले रहा। हम जो रिसोर्सेज है उनका अनइक्वल एक्सेस हो रहा है। कुछ लोगों के पास तो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास रिसोर्सेज पहुंचते ही नहीं है। इनइक्विटेबल कंजप्शन हो रही है रिसोर्सेज की, सब लोगों को इक्वली रिसोर्स नहीं मिल रहे हैं। ठीक है, तो हम अब इन्वायरमेंट का ध्यान कोई नहीं रख रहा रख रहा और इनको यूज़ बहुत सारे लोग कर रहे हैं और एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, यूज़ भी नहीं कर रहे, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, अनइक्वल एक्सेस हो रहा है। अब ये माना जाता है, कुछ लोगों का ये कहना है, कुछ जो इन्वायरमेंटलिस्ट है उनका ये मानना है कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज है ना, यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की ओवर पॉपुलेशन होने की वजह से ही इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम एवरेज अमेरिकन कंजम्पशन की बात करें तो एक एवरेज जो अमेरिकन बंदा है वो 40 गुना ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ करता है एक एवरेज सोमालियन के कंपैरेटिवली। मतलब सोमालिया में बैठा हुआ एक बंदा जितने रिसोर्सेज यूज़ करता है उससे 40 गुना ज़्यादा रिसोर्सेज यूज़ कर रहा है अमेरिका में बैठा हुआ एक बंदा। तो अमेरिका की पॉपुलेशन कंपैरेटिवली हमारी कंट्रीज़ के, अगर हम इंडिया की बात करें तो बहुत कम है। अमेरिका की पॉपुलेशन कितनी है? अप्रॉक्सीमेटली थर्टी, थर्टी थ्री करोड़ के आसपास है। इंडिया की पॉपुलेशन कितनी है? डेढ़ सौ करोड़ तक पहुंचने वाली है, वन थर्टी फाइव, फोर्टी करोड़ के आसपास है।
तो अब लेकिन अमेरिका में कंजम्पशन ज़्यादा है, अमेरिका की पॉपुलेशन बेशक कम है इंडिया से, लेकिन अमेरिका में रिसोर्सेज की कंजम्पशन ज़्यादा है। यहाँ पे जैसे सोमालिया के साथ इन्होंने कंपैरिजन किया है अमेरिका का, सिमिलरली अगर हम इंडियन सोसाइटी के अंदर ही कंपैरिजन करें, इंडियन सोसाइटी में जो टॉप के फाइव परसेंट रिच लोग हैं ना, टॉप के फाइव परसेंट रिच लोग हैं, तो वो बहुत सारे रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं, वो ज़्यादा इकोलॉजिकल डैमेज कर रहे हैं, क्योंकि वो रिसोर्स, क्योंकि रिसोर्सेज की जो कंजम्पशन है वो लोग ज़्यादा कर रहे हैं, जो रिच लोग हैं वो रिसोर्सेज की कंजम्पशन कहीं ज़्यादा कर रहे हैं as compare to poorest twenty five percent. अब देखो एक साइड पे फाइव परसेंट आ गए रिच लोग, ठीक है, और दूसरी साइड पे आ गए पुअर ट्वेंटी फाइव परसेंट लोग, ठीक है। अब जितने रिसोर्सेज ये रिच लोग यूज़ कर रहे हैं ना फाइव परसेंट, उससे कहीं ज़्यादा रिसोर्सेज कम यूज़ कर रहे हैं ये पुअर ट्वेंटी फाइव परसेंट। अब ये जो पुअर है इसमें पच्चीस परसेंट की पॉपुलेशन आ रही है और रिच में आ रही है फाइव परसेंट की पॉपुलेशन, और ये फाइव परसेंट की पॉपुलेशन इन पच्चीस परसेंट की पॉपुलेशन के कंपैरेटिवली कहीं ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं रिसोर्सेज। लेकिन अब यही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पे आ रही है? इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रही है पुअर पे। डायरेक्टली इसका इफेक्ट किस पे पड़ रहा है? पुअर पे पड़ रहा है। ये जो गरीब लोग हैं ये तो इन्वायरमेंटल वेलबींग का फिर भी ध्यान रखते हैं, लेकिन रिच लोग इसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। वही बात फिर इनको कोई नहीं पूछता, एक्सप्लॉयटेशन सबसे ज़्यादा कर रहे हैं लेकिन इन लोगों को कोई नहीं पूछता। और इसका जो पूरा का पूरा जुम्मा है ये किस पे आ जाता है? ये गरीब लोगों पे आ जाता है। गरीब लोगों को बोला जाता है कि आप इन्वायरमेंट को गंदा कर रहे हो, लेकिन एक्चुअल में इन्वायरमेंट को गंदा कर रहे हैं ये अमीर लोग, ठीक है। ऊपर एक पिक्चर दे रखी है, तो इसमें फर्स्ट में ये tribal girls using bamboo saplings, ये बैम्बू सैपलिंग्स यूज़ कर रही हैं ट्राइबल गर्ल्स। यहाँ ये सेल कर रही हैं माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, जो फॉरेस्ट से जो भी फ्रूट्स वगैरह निकले हैं तो उनको ये मार्केट में जाकर बेच रहे हैं। यहाँ पे ये लीफ लिटर कलेक्ट करके वुमेन्स लेकर जा रही है। तो ये जो गरीब लोग हैं ना, जो ट्राइबल एरिया में रहते हैं या विलेजेस में रहते हैं, तो ये इन्वायरमेंट को नुकसान नहीं पहुँचा रहे, ये कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अपने आसपास के इन्वायरमेंट पे डिपेंड कर रहे हैं, सिर्फ अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए, ग्रीड्स को नहीं पूरा कर रहे, ये सिर्फ अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए इन्वायरमेंट को यूज कर रहे हैं। लेकिन ग्रीड को पूरा करने के लिए इन्वायरमेंट को कौन यूज कर रहा है? ये अमीर लोग, जिनको कोई नहीं पूछता, जिन पे कोई भी ना तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है, ना ही कोई इनको बोलता है कि तुम लोग इन्वायरमेंट को खराब कर रहे हो। किसको बोला जाता है? इन गरीब लोगों को ही बोला जाता है।
अगर हम बात करें इंडिया के नेचुरल फॉरेस्ट की, तो इंडिया के तकरीबन तकरीबन आधे नेचुरल फॉरेस्ट है जो जा चुके हैं, जो कि हम एक्सप्लॉयट कर चुके हैं। इसमें से वन थर्ड आते हैं वेटलैंड, वन थर्ड वेटलैंड जो है वो ड्रेन्ड आउट हो चुके हैं, मतलब वो भी ख़त्म हो चुके हैं। सेवेंटी परसेंट जो सरफेस वाटर बॉडीज़ है उसको हम पल्यूट कर चुके हैं। फोर्टी परसेंट जो मैंग्रोव ट्रीज़ है वो भी ख़त्म हो चुके हैं। और इसी तरह से अगर ये चलता रहा तो बहुत ही जल्द बहुत ज़्यादा डिजास्टर हो जाएगा। और continued hunting and trade of wild animals and commercially valuable plants, thousands of plants, animal species, ये क्या है, ये एक्सटिंक्ट होने पे आ गई है, क्योंकि हम अपनी ग्रीड के लिए इनको यूज़ कर रहे हैं। जहाँ पे चीज़ें ग्रीड के लिए यूज़ होती है वहाँ पे उनकी एक्सप्लॉयटेशन भी होती है और वो एक्सटिंक्ट होने की कगार पे भी आ जाती है, ख़त्म होने पे आ जाती है। फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन की बात करें, वाइल्ड लाइफ डिस्ट्रक्शन की बात करें, तो ये एक बायोलॉजिकल इशू तो है ही है, बायोलॉजिकल इशू के साथ साथ ये एक कल्चरल इशू भी है। जैसे ही बायोलॉजिकल लॉस होता है तो उसके साथ साथ कल्चरल डाइवर्सिटी का भी लॉस होता है। अब देखो, आप जंगल काट रहे हो, जंगल काटोगे वहाँ पे कोई ना कोई ट्राइबल पॉपुलेशन तो रहती होगी, तो वो जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनका कल्चर भी वहाँ पे कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाएगा। अगर ट्राइबल पॉपुलेशन ख़त्म होएगी तो उस ट्राइबल पॉपुलेशन के साथ साथ उनका जो कल्चर है वो भी खत्म होएगा। तो biological loss is strongly correlated with the loss of cultural diversity. तो बायोलॉजिकल लॉस तो होता ही है, साथ साथ कल्चरल डाइवर्सिटी का भी यहाँ पे लॉस हो रहा है। और ये वाला जो लॉस है ये कौन फेस कर रहा है, ये फेस कर रहे हैं marginalised and improve impoverished many indigenous and other forest dependent communities. जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ है, जो बहुत गरीब लोग हैं, वो इनको फेस कर रहे हैं। तो ये जो फॉरेस्ट डिपेंडेंट कम्युनिटीज़ है इन पे इसका ज़्यादा अफेक्ट पड़ रहा है। तो जो इंडिजिनस किसी फॉरेस्ट की कोई इंडिजिनस कम्युनिटी है तो उस पर इसका ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि वो डायरेक्टली इन पे डिपेंड कर रही है, वो डायरेक्टली फॉरेस्ट पे डिपेंड करते हैं। फूड के लिए वाइल्ड लाइफ फॉरेस्ट पे डिपेंड कर रहे हैं, वाटर के लिए वो डायरेक्टली पानी लेते हैं और पीते हैं, उनको कोई नहीं है पानी का कि इसको हमने साफ़ करके पीना है या कैसे पीना है, जैसा उनको नेचुरल पानी मिलता है वो वैसा ही पी लेते हैं। मेडिसिन के लिए वो इन वाइल्ड लाइफ पे डिपेंड करते हैं। कल्चर है उनका वहाँ पे, स्पिरिचुअलिटी है, उसको भी हम साथ ही साथ ख़त्म कर रहे हैं जैसे जैसे हम जंगलों को काट रहे हैं। तो अगर हम गरीब लोगों की बात करें तो अब ये जो डिफॉरेस्टेशन हो रही है इस पे वोमेन ज़्यादा इफेक्ट हो रही है एज कंपेयर टू मेन अगर हम बात करें तो, ठीक है। अब देखो डिफॉरेस्टेशन हो रही है तो उसका अफेक्ट वोमेन पे ज़्यादा पड़ रहा है as compare to men. Reason being कि बहुत सारी सोसाइटीज़ में क्या होता है, जो घर की मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है वो वोमेन के ऊपर होती है, लाइक फ्यूल कलेक्ट करना, फॉडर कलेक्ट करना, वाटर कलेक्ट करना, या बाकी की कोई भी जो सबसिस्टेंस नीड्स है वो पूरी करना, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, वुमेन की होती है।
अब हो क्या रहा है, अगर हम रिसोर्सेज को डिप्लीट करेंगे, ख़त्म करेंगे, तो इसका जो पूरा का पूरा बर्डन है वो किस पे जाएगा, वो वुमेन पे जाएगा। जो वुमेन है उसकी जो ड्रजरी है, उसका जो हार्ड वर्क है वो कहीं ना कहीं बढ़ जाएगा अगर हम डिफॉरेस्टेशन करेंगे। अब होता क्या है, हम पेड़ पौधे काट रहे हैं अपनी ज़रूरतों के लिए। अब यहाँ पे कोई कम्युनिटी रह रही है यहाँ पे, ठीक है, तो अब पहले क्या था, उनके आसपास यहाँ पे रिसोर्सेज थे, पेड़ पौधे थे, यहाँ पे पानी का रिसोर्स था। अब हमने क्या किया, यहाँ पे जो आसपास पॉन्ड है इसको भी हमने पोल्यूट कर दिया और पेड़ पौधे हमने काट दिए अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए। अब यहाँ पे जो वुमेन रह रही है, जहाँ की जो औरतें हैं, पहले क्या था, यहीं आसपास जाती थी, पेड़ पौधों से फ्रूट्स वगैरह जो भी सब्जियाँ फल सब्जियाँ लेकर आती थी, घर पे खा लेती थी। फ्यूल के लिए भी यहीं पेड़ों की टहनियाँ तोड़कर ले आती थी और घर का चूल्हा जलता था। अब जब हम इनके आसपास के ट्रीज काट देंगे तो इसके लिए फिर इनको पैदल चलकर और दूर जाना पड़ेगा। यहाँ पे कहीं और ट्रीज कवर होगा तो वो वहाँ पे जाएँगी चलकर, क्योंकि हमने आसपास के पेड़ पौधे तो काट दिए, तो उसका बर्डन कहाँ पे पड़ा, उसका हार्डवर्क किसका बढ़ा, ये वुमेन का हार्डवर्क बढ़ा है जो वहाँ ट्राइबल एरिया में रह रही है। तो जब हमने उनके आसपास के जो पेड़ पौधे हैं वो काट दिए, वहाँ के जो पानी के रिसोर्सेज हैं उनको हमने पोल्यूट कर दिया, तो उससे क्या है, उससे फिर वुमेन को ये सारे रिसोर्सेज कलेक्ट करने के लिए 10 किलोमीटर से भी ज़्यादा तक पैदल चल कर जाना पड़ता है और रिसोर्सेज को कलेक्ट करना पड़ता है। इससे वुमेन की में बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स आती है। हेल्थ प्रॉब्लम्स तो उनमें आती ही आती है, साथ ही साथ घर में भी नेग्लिजी-, नेग्लिजेंस आ जाती है, क्योंकि अब पहले वुमेन घर पे आसपास ही कलेक्ट करके ले आती थी, टाइम भी बचता था, उसे घर का भी ध्यान रखती थी। तो अब क्या है, उनको दूर जाना पड़ता है, टाइम ज़्यादा कंज्यूम होता है, उससे क्या है वो घर पे बच्चों का अच्छे से अब ध्यान नहीं रख रही, क्योंकि उनके जो वर्क आवर्स है वो बढ़ चुके हैं। तो ये एक सीरियस सोशल इम्प्लीकेशन देखने को मिल रही है डिफॉरेस्टेशन की वजह से। इनडायरेक्ट इम्पैक्ट की बात करें तो इनडायरेक्टली क्या हो रहा है, किसी जगह पे बहुत सीवियर ड्रॉट्स आ जाते हैं डिफॉरेस्टेशन की वजह से, और किसी जगह पे फ्लड्स आ जाते हैं। किसी जगह पे तो बिल्कुल ही सूखा पड़ जाता है, किसी जगह पे बहुत ज़्यादा पानी पानी आ जाता है, फ्लड्स आ जाते हैं। तो इससे क्या है, इससे सबसे ज़्यादा जो नुकसान हो रहा है वो हो रहा है गरीब लोगों का। गरीब लोग सबसे ज़्यादा इसमें पिस रहे हैं। तो पॉवर्टी है, अगर हम पॉवर्टी की बात करें तो इन्वायरमेंट डिस्ट्रक्शन की वजह से पॉवर्टी भी कहीं ना कहीं अफेक्ट होती है। इसका डायरेक्ट जो अफेक्ट है वो पॉवर्टी पे पड़ रहा है इन्वायरमेंट डिस्ट्रक्शन का। इसके अलावा forest and wildlife are vital to the quality of life and environment in the subcontinent. अब ये जो फॉरेस्ट है, जो पेड़ पौधे हैं, ये क्वालिटी ऑफ लाइफ को भी हमारी को इम्प्रूव करते हैं, क्योंकि हमारे इन्वायरमेंट को साफ़ सुथरा करते हैं। अगर हम पेड़ पौधे काट देंगे तो हमारा इन्वायरमेंट ज़्यादा गंदा होगा, पोल्यूशन तो हम ऑलरेडी कर ही रहे हैं। तो इसके अलावा it is imperative to adopt to sound forest and wildlife conservation strategies. तो इसके लिए हमें कंजर्वेशन स्ट्रेटेजीज को अडॉप्ट करने की ज़रूरत है। Forest and wildlife conservation strategies को अडॉप्ट करने की ज़रूरत है हमारे फॉरेस्ट कवर को बचाने के लिए, राइट। आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट हम करेंगे conservation of forest and wildlife in India. तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye and have a nice day.